देश का 101वां यूनिकॉर्न जिस शख्स के नाम है, कोचिंग की दुनिया में न सिर्फ एक नई क्रांति के तौर पर इस नाम को देखा जा रहा है, बल्कि जेई जैसे कठिन जटिल परीक्षा के लिए किस अलग तरीके से तैयारी की जाए, यानी कि कोचिंग और तैयारी के पूरे पैटर्न को छात्रों के लिए बदल दिया है। और छात्रों और युवाओं के लोकप्रिय सर Alakh सर आज हमारे साथ मौजूद हैं खास मुलाकात में। प्रयागराज के युवा हीरो और युवा आइकन Alakh Pandey, आपका बहुत बहुत स्वागत है डीडी न्यूज में हमारे इस खास कार्यक्रम खास मुलाकात में।
बहुत बहुत शुक्रिया युवा हीरो आइकन, काफी कुछ बोल दिया आपने, वजन आ गया शुरू से ही।
हाँ, वजन आना भी चाहिए। जब बात करते हैं कि देश का 101वां यूनिकॉर्न, इसने कितना ऊर्जा को बढ़ाया Alakh आप लोगों की, क्योंकि लंबा प्रयास है, लंबा सफर है आपका, उस पर तो बात करेंगे, लेकिन ये जो एकदम फौरी जो एक बड़ी उपलब्धि सामने आई, कैसा लगता है?
हम्म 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 हम्म। यूनिकॉर्न बनने से हमें नहीं लगता कि पीडब्ल्यू को या फिजिक्स वाला को हम लोगों को कोई बहुत ऐसा सपोर्ट मिला या हम लोग बहुत ही उससे चेंज हो गए। हम लोग वही कर रहे हैं जो बच्चों के लिए कर रहे थे। हम आज भी बच्चों के कमेंट सेक्शन से ही डिसीजन लेते हैं क्या करना है क्या नहीं, वही मेल्स पढ़ते हैं, वही सपोर्ट पे जाते हैं। तो आज भी बच्चे जो कह रहे हैं हम लोग वही कर रहे हैं। हाँ, इस चीज़ से फर्क पड़ा जब माननीय श्री धर्मेंद्र प्रधान जी ने, एजुकेशन मिनिस्टर ने हमारे बारे में बात की और बड़ी बिलियंस ऑफ बच्चे यहाँ पे जुड़े हुए हैं, उससे डेफिनेटली फर्क पड़ता है कि पूरे आ, हमारे पास एक अच्छा टैलेंट आता है काम करने के लिए। जैसे टेक का टैलेंट है, टीचर टैलेंट है, वो और हमारी तरफ आकर्षित होता है और उसको लगता है कि स्टेबल ऑर्गेनाइजेशन है, तो इसका फायदा डेफिनेटली मिला यूनिकॉर्न बनने से।
हम्म, Alakh, ये भी लगता है कि एक ऐसा प्रयास आपने शुरू करा शायद जिसमें यूनिकॉर्न एक उपलब्धि है बहुत बड़ी, लेकिन इस सफर ने आ, एक उस अलग छात्र को जो अपना बीटेक करते समय शायद बहुत इंटरेस्टेड बीटेक में नहीं था और बीच में बीटेक को छोड़ने के बाद क्या लगता था कि सिर्फ कोचिंग से आप अपने भविष्य को और साथ ही साथ तमाम युवाओं के भविष्य को संवारेंगे?
हम्म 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 हम्म, नहीं, इतना तो बिल्कुल नहीं लगता था, कुछ भी नहीं लगता था। जब कॉलेज छूट रहा था तो ये लग रहा था कि ये जो बैंक का लोन है जिससे पढ़ने आए हैं ये कैसे चुकाएंगे।
हम्म।
तो हमारी बड़ी बहन है, उन्होंने फ़ोन पे बोला था, हम तो रो रहे थे उस समय फ़ोन पे कि अरे दीदी अब हम क्या करेंगे, कॉलेज पढ़ने का मन नहीं है। और तो कह रही है मन नहीं है तो बताओ, कर लो, अभी ऐसे कर लो वैसे कर लो। हमने कहा लोन है हमारे ऊपर। और रात को करीब एक दो बजा था, हम छत पे खड़े होकर बहुत रो रहे थे, फ़ोन पे बात कर रहे थे। तो उसने बोला तुम इलाहाबाद आ जाओ, तुम्हारा लोन हम भर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बस उन्होंने ये बोल दिया, हमें संतोष हो गया था। तो उस टाइम तो ये लग रहा था ये बैंक का लोन कैसे चुकाएंगे और जीवन वापस जाके क्या करेंगे। एक्चुअली ट्वेल्थ तक बड़े क्रिएटिव बच्चे थे, ठीक है, पढ़ने में भी ठीक थे और क्रिएटिव भी थे। ऐसा भी था कुछ बड़ा करना है, इसीलिए गए थे इंजीनियरिंग करने कि कुछ समाज बदलने वाली चीजें होंगी, वहाँ इंजीनियर बनेंगे। पर उत्तर प्रदेश कॉलेज का हाल जो सच बात है वो वही था कि मतलब लाइट गई हुई है और एक्सपेरिमेंट तब भी हो रहे हैं, रीडिंग तब भी लिखी जा रही है। तो इस तरह का माहौल है। एग्जाम से चार दिन पहले बच्चे पढ़ के पास हो रहे हैं, तो हमें वो नहीं समझ में आ रहा था, हम सीखने गए थे, सीखने को कुछ था नहीं। तो फिर यही है कि वापस आए तो
तो आपने बीटेक किस सन में ज्वाइन करा?
2011 पे ज्वाइन किया, 2014 पे छोड़ दिया थर्ड ईयर में।
चौदह में आपने छोड़ दिया, ठीक।
हाँ, वहाँ फिर ड्रामेट्स वैमेट्स में इंटरेस्ट आ गया था और ड्रामा वामा वहाँ कर रहे थे बहुत, तो ये लग रहा था एक्टर एक्टर बन जाएंगे, तो पर पढ़ा भी रहे थे साथ में लगातार बच्चों को कोचिंग लिए, तो पढ़ा रहे हैं करीब एट्थ क्लास से पढ़ा रहे हैं, तो पढ़ा भी लगातार रहे थे। ये नहीं सोचा था कि इतने बच्चों तक पहुंच जाएंगे। तब तो ये इंसान को पहले तो लगता है वो खुद बच जाए भाई, तो पहले तो लग रहा था महीने का पाँच हजार रुपये आ जाए तो लोन तो दे पाए हम।
हम्म
तो इलाहाबाद जाके सबसे पहले एक कोचिंग पकड़ ली थी, ब्राइट कोचिंग नाम था, तो धन्यवाद यादव जी का जिन्होंने वहाँ रखा था, और सवा सौ रुपये लेक्चर का देते थे वो, एक लेक्चर का, तो पाँच हज़ार रुपये महीना का बन जा रहा था, तो कम से कम सुकून था कि लोन दे पाएंगे। ये नहीं पता था ये सब ऐसा होगा लास्ट में।
हम्म हम्म। तो जब उस कोचिंग को जब शुरू किया था तब आ, सिर्फ हर दिन का खर्चा निकल सके, लोन दे सकें, सिर्फ इतना ही मकसद था।
हम्म हम्म
लेकिन भविष्य, करियर को कैसे आगे बढ़ाएंगे, इसके लिए क्या सोच रहे थे?
हम्म हम्म
बीटेक तो छोड़ के आ गए थे, और घर वालों का क्या प्रेशर नहीं था?
हम्म हम्म हम्म। उस टाइम तो
घर वालों ने, माता पिता ने किस तरह से लिया? बहन ने तो सहयोग करा।
मम्मी मम्मी और बहन दोनों ने काफी सहयोग किया।
हम्म
वो बचपन से कहते थे कि तुम कुछ बहुत बड़ा करोगे जीवन में और तुम कुछ कर ले जाओगे, पर हमें लगता है वो सभी माएँ बोलती हैं अपने बच्चे को, और अच्छा है बोलना चाहिए, उससे वो मोटिवेटेड रहता है, उसको ये फील कराना चाहिए कि तुम यूनिक हो, ये नहीं फील कराना चाहिए कि तुम सब जैसे हो। मेरी मम्मी मेरे को हमेशा ये फील करें कि तुम यूनिक हो, हम लोग अम्मा बोलते हैं उनको। पापा का नेगेटिव था, पापा का नेगेटिव होने का रीजन ये था कि पापा ने पहले दो तीन बार जीवन में इस तरह का काम किया है, पढ़ाई बीच में छोड़ी उन्होंने खुद, घर बेचना पड़ा उनको, उसके बाद वो साइकिल पे जाते थे, तेल बेचा उन्होंने, साइकिल पे जाके बिस्किट बेचा दुकानों पे, बिजनेस नहीं चले। तो उनको शायद वो एक इनसिक्योरिटी डर था कि हमारे बेटे के साथ भी यही चीज ना हो जाए जो हमारे साथ हुई है। तो उनका डर तब मुझे नाजायज लगता था, आज मुझे जायज लगता है। और मुझे लगता है कि बात सही कहते हैं कि मतलब बात यह है कि माँ बाप जो भी कहते हैं वो कहीं ना कहीं आपके अच्छे के लिए कहते हैं, सोचते हैं। उस टाइम मुझे पापा बहुत टॉर्चर करते थे हमारे कि तुम,
ऐसा लगता था कि बहुत टॉर्चर कर रहे हैं।
हाँ मतलब हमें भरोसा था कि मेरा टॉर्चर हो रहा है घर पे रोज कि तुम इंजीनियरिंग छोड़ के आ गए और बैंक का लोन है तो यहाँ पर हम लोग ये रहते हैं दो कमरे के मकान में, स्लम जैसा एरिया है, यहाँ से क्या करोगे अब तुम जीवन में, ट्यूशन पढ़ा के क्या ही कर लोगे, पाँच हज़ार महीने कमा रहे हो, तो इस तरह से। उसी बीच हमारे एक कज़न है, उनका नाम है हर्षित, ठीक है, पूरा नाम नहीं बोलेंगे समझ जाएंगे। तो उनका वेडिंग कार्ड आया और उस जमाने में ना बड़ा चला था कि लोग ट्विटर पे फेसबुक पे इंजीनियर लिखते थे नाम के आगे ई आर डॉट, तो उन्होंने अपने वेडिंग कार्ड पे लिखा हुआ था इंजीनियर हर्षित और वेड्स जो भी था। हमारे लिए तो काल हो गया जिस दिन वो वेडिंग कार्ड घर पे आया कि देखो ये इंजीनियर लिखा है, तुम क्या लिखोगे शादी के कार्ड पे। तो हमें नहीं पता था क्या लिखेंगे, था अपोज था, पर ये नहीं सोचा था कि क्या बच्चों के लिए कर जाएंगे। ये तो जब कोचिंग में दो तीन साल हो गए तब हमें समझ में आया कि हमारे जो कोचिंग पहले ब्राइट कोचिंग में गया पांच हजार रुपए के लिए, फिर हमको लगा जो आप कह रहे हो कि खाना पीना लोन नहीं हो सकता था, तो हम कॉलेज छोड़ गए, तीसरे दिन ब्राइट कोचिंग पहुंच गए और उसके बाद फिर हमने और कोचिंग ढूंढनी स्टार्ट की, कहीं और समय बच रहा है।
हम्म हम्म
फिजिक्स वाला दो हजार चौदह से चल रहा है। तो उस कोचिंग में जब हम पढ़ा रहे थे तो एक अलग तरह के टीचर थे हम, मतलब टी शर्ट के पीछे जैसे हाइड्रोजन के आइसोटोप होते हैं, तो हमने आइसोटोप का नाम बहरूपिया दिया था, पीछे पेंट किए रहते थे, तो हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप बने हुए हैं, एक पीछे एक और एक बार एक टी शर्ट पे, और ये फैब्रिक पेंट आता है, उससे हमने पेंट किया था कि इस ये हम खुद घर पे बैठ के खुद करते थे, बड़ा इंटरेस्ट आता था हमको और बड़ा तारीफें मिल जाती थी कोचिंग में कि ये सर तो अलग ही क्या ये टी शर्ट पे।
अच्छा अच्छा। हम्म तो खुद आप करते थे? हाँ हाँ।
पहले लोग हंसते थे, टीचर सारे कोचिंग में जो भी टीचर आया वो हंसते थे कि ये क्या कार्टून जैसा है, क्योंकि हमारी पूरी जीन्स थी और जीन्स थोड़ी फटी फटी थी, पैसे नहीं थे, कोई दिक्कत नहीं है, पर हमने उस फटे को शर्माया नहीं, हमने उसके अगल बगल फॉर्मुलेस लिख डाले।
हम्म।
एक्चुअली मैंने ये बात बताई नहीं, जो जीन्स मेरी थी वो थोड़ी फटी चितड़ी थी, तो हमने क्या किया उस पर फैब्रिक पेंट से खूब पेंटिंग कर डाली, तो उस पर पुली का डायग्राम है, उसके ऊपर इंक्लाइन प्लेन है, उसके ऊपर वेव का डायग्राम, पूरी फिजिक्स पेंटेड थी अलग अलग कलर से। तो टीचर टीचर बड़ा मजाक उड़ाते थे वहाँ कोचिंग में कि देखो पागल सा दिख रहा है, चप्पल पहन के आता है, पर बच्चों को लग रहा था कि ये कैसा अजीब सा मास्टर है जिसकी टी शर्ट पे भी रंग है, यहाँ पे भी थोड़ा साइको सा भी है, और बात भी ऐसा कर रहा है कि जिंदगी में कुछ बहुत बड़ा करना है ये वो। तो एक अलग तरह का मोटिवेशन देते थे बच्चों को जीवन में, तो हम खुद और वहीं से हम भी खुद भी मोटिवेट हो रहे थे। तो बच्चों में एक अलग लहर थी। और हमने देखा है, जैसे मेरे पास एक बच्चा आया था, जमाल नाम था उसका, नाइन्थ क्लास में, और पढ़ाई में बड़ा अजीब था, मतलब कमजोर आप कह लो जो कह लो, उसका इंटरेस्ट पढ़ाई में हुआ, ट्वेल्थ तक आते आते वो बच्चा अच्छे परसेंटेज आने लगा, लाइफ में अच्छा कर। तो इस तरह के बहुत बच्चे मिले जो हमें लगता था सिर्फ पढ़ाई में उनको इंटरेस्ट नहीं है फिजिक्स में, और हम उनको फिजिक्स के अंदर इंटरेस्ट पैदा कर दिया, बस मैंने ये पागलपना उनको दे दिया फिजिक्स का अपनी तरफ से उनकी तरफ, और उसके बाद वो लाइफ में सही। तो हमको लगा कि ये चीज जो है ये और बच्चों तक पहुंचे, और वो दस साल में सात हजार बच्चों तक ही पहुंचनी थी वहां से। तो फिर कि लगा जो आप कह रहे हो ना कि बाकियों तक कैसे पहुंचेंगे, तो वहां से फील हुआ।
अलख, हम बात कर रहे हैं सफर की। सफर में कई उपलब्धियां हैं, लेकिन इस सफर में असफलताएं भी बहुत रही होंगी। कब ऐसा लगा कि सिर्फ फिजिक्स की कोचिंग करने के बाद और ये सोचा कि अब यूट्यूब चैनल पे भी जाने की जरूरत है?
बिल्कुल रही होगी, और मैं यही कहूंगा कि लोगों को दिखती है सौ में से वो दस सफलताएं जो हो जाती हैं, और नब्बे बार जब इंसान असफल हुआ उसको कोई नहीं देखता। और मुझे लगता है वो असफल होना बहुत ज़रूरी है सफल होने के लिए, वो ना होता तो ये ना होता। कब लगा ऐसा? ये उसी दिन लगा जब तीन साल हो गए कोचिंग पढ़ाते पढ़ाते, और इलाहाबाद में एरिया है करेली, तो वहाँ पे थोड़ा वायरल सा होने लगा। एक अजीब सा मास्टर जो तेईस साल की उम्र का है, बाईस तेईस साल की उम्र, चौबीस साल का है, टी शर्ट रंगी हुई, शर्ट रंगी हुई, पागलों वाली बातें कर रहा है, बच्चों को अलग तरह से मोटिवेट कर रहा है, और बच्चे भी वहाँ जुड़े जा रहे हैं। मतलब क्लास के अंदर स्पेस नहीं बच रहा है बैठने का। जब हम लोग पढ़ाते हम पढ़ाते तो क्लास के अंदर जगह नहीं बच रही थी पढ़ाने की।
तो ये आप दसवीं बारहवीं पढ़ा रहे थे?
दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ा रहे थे जी, क्लास के अंदर जगह नहीं बच रही थी एकदम पढ़ने की।
दसवीं ग्यारहवीं जी।
तो फिर उस समय हमारे यही जो साथ में थे, इन्होंने हमको बोला कि सात हजार बच्चे पढ़ा लोगे अगले दस साल के अंदर। तो उन्होंने कॉम्प्लीमेंट दिया था कि तुम अगले दस साल में सात हजार बच्चे पढ़ाओगे, और मेरे लिए एक शाप हो गया घर जाके सोचते सोचते, हम एकदम डर गए इस बात से कि दस साल भी बीत जाएगा और सात हजार बच्चे ही पढ़ाएंगे हम। और ये जो अलग तरह का पागलपना हम ट्रांसफर कर रहे हैं बच्चों में, ये जो एक फिजिक्स में गरीब बच्चा जो है उसको हम जो फिजिक्स सिखा पा रहे हैं, वो वो चीजें बाकी जगह नहीं जा रही है। दूसरी दिक्कत ये भी थी, वहां पे ये भी लिमिटेशन था, हम कई बच्चों की फीस ऑफ कर देते थे, बहुत बच्चों की फीस ऑफ करते थे कि फीस कम कर दिया, ऑफ कर दिया। तो इस चीज का दूसरा रास्ता, और हमारी खुद की जर्नी बहुत दिक्कत वाली रही कि हम एट्थ क्लास से ट्यूशन पढ़ा रहे हैं, मम्मी घर में दरी बिछा के बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रही हैं, पापा ये सब काम कर रहे हैं, मैंने बताया घर बेचना पड़ा। तो हमें लग रहा था कि वो वापस हम नहीं कर पा रहे। अच्छा, तीसरे साल तक कोचिंग में अच्छा, जो आप पूछ रहे हो पर्सनल, तीसरे साल में अपना अपना लोन खत्म कर दिया, बैंक गए, एक बार में लोन खत्म किया। जिस दिन लोन खत्म किया तो हमने को बताया सर हमने ये पूरा नहीं किया था, क्योंकि वो हर साल मार्कशीट मांगते रहते हैं। तो हमने कहा सर ये लोन खत्म, और आपको बताना चाहते हैं कि हमने पूरा भी नहीं किया। तो क्या चलो ठीक है।
फिर तब हमें लगा कि और बच्चों तक पहुंचना है अगर, तो उसका जरिया है कि ऑनलाइन पढ़ाओ। तो कुछ लोग को देखा था ऑनलाइन पढ़ाते हुए, तो हमें ऐसा लगा था कि हम इनके, इनसे अच्छा नहीं तो इनके जैसा जरूर पढ़ा लेंगे, और जिस तरह की कोचिंग के अंदर सनक से पढ़ा रहे हैं उसी सनक से यहाँ पढ़ाते हैं। तो पढ़ाया 2016 में। अब जो आप बोल रहे हो कि असफल, तो 2016 में 12 वीडियो डाले, उसके बारे में कोई बात नहीं करता, आज कुछ नहीं चले उसमें से, 20-20 व्यूज, 10-10 व्यूज, छोड़ दिया।
हम्म।
फिर फिर नहीं पढ़ाया, फिर ऑफलाइन पढ़ाने लग गए।
अच्छा,
अब ऑफलाइन क्यों पढ़ाने लग गए? क्योंकि वहां से पैसा आ रहा था, यहाँ से कुछ नहीं,
तो उस समय ये लगा होगा कि ये आइडिया काम नहीं कर
काम नहीं करेगा ये, देखा जाएगा बाद में।
है।
हमें लगता है जब तक इंसान के पास एक चीज होती है ना, एक तरफ से पैसा आता रहता है, तो उसको दूसरी चीज में इंटरेस्ट नहीं आता। फिर 2017 में हमने तार काट दिया, हमने कहा ऑफलाइन नहीं पढ़ाएंगे। 4 साल हो गए और फिर हमने कहा अब नहीं पढ़ाएंगे, जबकि अच्छे पैसे आ रहे थे।
यूट्यूब से आगे की जर्नी के बारे में बात करेंगे। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है।
महात्मा के मंत्र। स्वच्छता में ईश्वर का वास होता है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है खास मुलाकात में। खास मुलाकात में हमारे मेहमान हैं Alakh सर, Alakh Pandey, प्रयागराज से, युवाओं के यूथ आइकन। अलख, हम बात कर रहे थे 2017 से यूट्यूब की जब जर्नी शुरू हुई तो उसके अपने चैलेंजेस हैं और कोचिंग में भी बड़े जाइंट्स भी हैं और जो छोटे प्लेयर्स हैं उनको किस तरह का खतरा रहता है, उन खतरों से कितना आप बचते हुए निकले।
हम्म हम्म
टीचर्स का जो बैच होता है, जो आपका पूरा ग्रुप होता है, उनको भी कई बार बड़े जाइंट्स कोशिश करते हैं अपनी तरफ खींचने की।
हम्म
क्या इस तरह के चैलेंजेस सामने आए?
बिल्कुल है। 2017 में शुरू किया यूट्यूब पे, तो दीवार के ऊपर एक व्हाइट बोर्ड लगाया, सामने किताबें रखी, उसके ऊपर मोबाइल फ़ोन रखा और शूट किया, और एक जला ली ऐसी लाइट, जैसे यहाँ पे लाइट जल रही है, और एसी बंद क्योंकि माइक की आवाज़ खराब हो जाएगी। तो एकदम पसीने वाले वीडियो बन रहे थे और देख के लग रहा था कैसा गंवार सा आदमी है ये गाँव गाँव का, क्योंकि कपड़े भी खराब ही पहना है इंसान ने, ऐसा कुछ। अब 3-4 साल कोचिंग से पैसे जो कमाए थे बैंक का लोन देने में चले गए, और काफ़ी रिलेटिव्स ने भी हेल्प की थी, हमारे मौसी लोग ने पैसे दिए थे, उनको भी वापस किया जितना कर पाए। खैर वो पैसे कभी वापस नहीं हो सकते। फिर यूट्यूब पे पढ़ा रहे लगे और फिर धीमे धीमे ट्राइपॉड खरीद लिया, फिर ट्राइपॉड पे रख के पढ़ा रहे थे। इस तरह से इंप्रूवमेंट करते गए, लाइटनिंग में इंप्रूवमेंट किया, ये करते गए, पर पढ़ा वही व्हाइट बोर्ड पे रहे थे। हमें एक बात समझ में आई कि ना ही आपका ये कोई बहुत शोशा चलेगा लाइफ में, ना ही आपकी ये कि आपने कितने अच्छे कपड़े पहने चलेगा, लास्ट में चलेगा आपको कितना आता है और आप अपने आर्ट में कितने फाइन हो। ये चीज हमको लगा यूट्यूब ने प्रूव की हमारे लिए भी लाइफ में, क्योंकि हमारा कंटेंट अच्छा था, हमारे पढ़ाने का तरीका अच्छा था, बच्चों से दिल से दिल कनेक्ट हो गया और बच्चों को लगा कि ये मास्टर हमारे जैसा ही कोई हाई फाई मास्टर नहीं है। जैसे आप ऑनलाइन पढ़ाई देखो तो कुछ इस तरह की होती है ना, so guys now we will study. तो उनको लगा नहीं ये वैसा अंग्रेजी बाबू टाइप के नहीं, ये हमारे ऐसे देसी आदमी है, एकदम गरीब आदमी है, एकदम हमारे जैसे हमारी प्रॉब्लम समझते हैं। तो पढ़ाई पढ़ाते पढ़ाते उनसे वही सब बातें भी कर रहा हूँ कि मम्मी से चप्पल तो पड़ेगी ही, तुमको ये तो होगा ही, और मुझे पता है तुम खुद को शीशे में देख लो, तुम्हें पता है तुम्हें जीवन कोई नहीं मिलनी है। तो इस तरह के हँसी मजाक भी चल रहे थे। पर 2020 में जब ऐप लॉन्च हुआ तब टीचर लिए, तब तक तो मैं अकेला ही पढ़ा रहा था यूट्यूब पे। अकेला पढ़ाते पढ़ाते ये चैनल सबसे बड़ा चैनल बन गया जेई नीट का। और जबकि सामने लोग जो आप बोल रहे हैं, सामने बड़ी बड़ी कंपनी बैठी थी जिनके एक चैनल पे पचास पचास सौ सौ लोग की टीम बैठी है और उनका हाई एंड डिजिटल कंटेंट एकदम एडिटेड, एकदम प्योर, एकदम मस्त सा आ रहा है कलर्ड, और मेरा वही व्हाइट बोर्ड में जिसमें कभी आवाज भी खराब आ रही है, कभी वीडियो भी कट जा रहा है, एक बार बीच में बोर्ड ही गिर गया वीडियो के बीच में। अब हमको लगा उसको एडिट कैसे करें, एडिट एडिटिंग भी खुद कर रहे थे, वीडियो भी खुद बना रहे थे, कंटेंट भी खुद पढ़ रहे थे, कोई टीम भी नहीं थी। पर जब टीचर्स आए तो आप सही कह रहे हो, ये हुआ एक बार हुआ कि एक बड़े जायंट ने हमारे टीचर्स को, वो हमारे पास आए पहले कि आप पचहत्तर करोड़ रुपए ले लो और हमें फिजिक्स वाला में कुछ दस बीस परसेंट का शेयर दे दो, पचहत्तर करोड़ रुपए हमसे लेके।
हम्म।
तो
तो इस समय तक आप YouTube से आपकी कितनी आमदनी हो जा रही थी? ठीक ठाक, अच्छी।
अच्छी, अब तो यूट्यूब से ऐप पे आ गए तब ये हुआ। यूट्यूब से तो आमदनी की बात करें तो एक साल तक 2017 से 18 तक यूट्यूब पे पढ़ाया और हमें पता नहीं था कि यूट्यूब से आमदनी होती है।
अच्छा, ये ऐप पे आ गए थे आप। हम्म।
तो 2017 से 18 तक हम कोचिंग भी पढ़ा रहे थे और यूट्यूब भी कर रहे थे। 17 के लास्ट में आते आते कोचिंग एकदम बंद कर दी और यूट्यूब पे शिफ्ट हो गए।
कंप्लीटली
एक साल में दस हजार सब्सक्राइबर आए और आठ हजार रुपए पूरे साल भर में आए, जब हमें पता चला कि यूट्यूब से पैसा भी कमा सकते हैं। फिर आठ हजार आया, अगले महीने सत्रह हजार, अगले महीने तेरह हजार, अगले महीने चालीस हजार, अगले महीने एक लाख, अगले महीने दो लाख, उसके बाद सब सही हो गया।
मोनेटाइजेशन हो गया।
<laughs> ठीक है, तो यूट्यूब से अच्छे पैसे आ रहे थे, पर जब ऐप पे आए तो ये तो हुआ हम लोग साथ, बड़े बड़े जायंट जिनके पास ज्यादा पैसे थे वो टीचर को तोड़ने आए और हमारे तीन चार टीचर को तोड़ के ले गए। और जब तोड़ के ले गए तो बाकी लोग के टीचर जब टूटते थे ना तो वो आते थे और हाथ जोड़ते थे कि कोई बात नहीं, आप जहां जा रहे हो खुश रहना, ये वो। हम लोग के टीचर तोड़े तो हम लोग के बच्चे थोड़े परेशान हुए कि अब कैसे हमारी पढ़ाई होगी। ऐप पे कमेंट आ रहे थे कि अब फिजिक्स वाला तो टूट जाएगा, नीट के बच्चे हैं जिनका नीट का पेपर आने वाला है, तो एकदम परेशान थे। तो फिर मैं उस दिन बहुत ही गुस्से में हो गया, और इसलिए मैं कहता हूँ मैं एंटरप्रेन्योर टाइप का आदमी नहीं हूँ, मेरे अंदर ना वो कूलनेस है ना वो ट्रिकी गेम्स खेलने का तरीका, मैं एकदम गुस्से में था। तो यूट्यूब पे गया मैं एक वीडियो लेके, और मैंने पांच नए टीचर उसी दिन हायर किए इंडिया के अलग अलग कोने से, और वो पांचों टीचर आज ऑनलाइन के मोस्ट हिट टीचर है। नाम ले सकता हूँ, राजवंत सर बहुत वायरल टीचर, अमित महाजन सर बहुत वायरल टीचर, समाप्ति सिन्हा मैम बहुत वायरल, इस तरह से पांच टीचर हमने लॉन्च किए, सब बहुत हिट हुए। उस दिन मैं यूट्यूब पे गया और हमने थंबनेल पे लिख दिया कि तुम एक Alakh Pandey लेके जाओगे, मैं हजार नए Alakh Pandey खड़ा कर दूंगा। और यही हुआ, आज हम लोग के 500 टीचर हैं हम लोग के पास। तो मैंने कहा आप एक Alakh Pandey मेरे पास से छीनोगे ना, मैं 500 और 500, 1000, 1000 मैं और क्रिएट करता जाऊंगा। और वो वीडियो यूट्यूब पे ट्रेंडिंग पे गया, बच्चे भी एकदम खुश हो गए, बच्चों को लगा सर फाइटर है वापस आए हैं। फिर किसी को फर्क नहीं पड़ा कि टीचर कौन जा रहा है कौन आ रहा है। बच्चों ने कहा इस टी शर्ट को पहन के जो पढ़ाएगा हम उससे पढ़ेंगे, और ये बात बच्चों ने विश्वास कर ली, क्योंकि ऐसे बच्चों को शिक्षा मिल रही थी जिनको नहीं मिल सकती थी।
हम्म।
इस प्राइस पॉइंट पे हम लोग थे। चार हजार रुपए में आईटी की तैयारी किसी ने सोचा नहीं था कभी इंडिया में हो सकती है। तीन हजार में
तो आपने बहुत बड़े लोगों को एक तरह से चैलेंज दिया इस मार्केट में, कोचिंग के मार्केट में, जब पाँच हजार पे, तकरीबन पाँच हजार कह सकते हैं, साढ़े चार हजार तक आप जेई की तैयारी करा रहे हैं, आप कोचिंग दे रहे हैं, नीट की तैयारी करा रहे हैं, इसके पीछे मकसद क्या?
हाँ। नीट की तैयारी जी जी
मतलब कम पैसे में ज्यादा बच्चों तक पहुंचना, मुनाफा कमाना, या फिर उन बच्चों तक पहुंचना जिन बच्चों तक पढ़ाई नहीं पहुंच रही थी?
हम्म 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 हम्म। मुनाफे का तो मैं यही बोलूंगा कि मैंने जो लाइफ देखी है, मुझे मुनाफा नाफे से बहुत फर्क पड़ नहीं रहा है अभी, और ना तब कभी पड़ेगा। मुनाफा क्या ही कमाएंगे, हम जो यूट्यूब से इतना पैसा कमा रहे थे कि वही हमारे लिए मच मोर देन सफिशिएंट था लाइफ में। और हमको जो ऑफर आ रहे थे, कभी कोई चार करोड़ बोल रहा है, पहला ऑफर दिया पांच सौ रुपए का कि हमारा एक तीस सेकंड का वीडियो कर लो, हमारी टी शर्ट पहन लो और पांच सौ रुपए लेना एक वीडियो का, सिर्फ एक वीडियो, और इस तरह के तीन वीडियो कर लो तो पंद्रह सौ हो जाएंगे महीने में, जितने वीडियो करो उतना। और आखिरी ऑफर आया पचहत्तर करोड़ का, तो मेरे को अगर मुनाफा चाहिए तो पचहत्तर करोड़ रुपए लेके जा सकते हैं। आज भी मेरे पास पचहत्तर करोड़ रुपए नहीं है और वो मेरे को बहुत पहले मिल सकते थे, तो मैंने लिया नहीं, तो मुनाफे की बात तो नहीं। दूसरी बात ये थी कि जब हम लोग का घर बिका और उसके बाद पापा मेरे आ, मेरी बहन की साइकिल से जाते थे और दुकानों में एक साधना का कॉस्मेटिक्स का तेल बेचते थे, बिस्किट बेचते थे, तो वो लाइफ मैंने देखी और मैं नहीं आईटी कोचिंग कर पाया। मुझे ये फियर एक बुरा भी लगता रहता है हमेशा अंदर से। तो हमें वो चेंज लाना है, तो हमें लगता है I am a man on a mission जो बदलने के लिए एकदम लगा है और उसी से एनर्जी आती है। एक चीज मेरे एक टीचर थे, वो पूछ भी रहे थे पैसे से का, तो हमने कहा देखो सर, हम लोग ये, हम लोग ठीक है, हम लोग साल का कुछ लाखों में कमाते हैं, कोई साल का बहुत करोड़ों में कमा रहा है, खा वो भी रोटी दाल सब्जी रहा है, खा आप भी रोटी दाल सब्जी रहे हो, ठीक है, नहाते आप भी उसी पानी से, नहाते आप वो भी, पीते वही पानी, कुछ डिफरेंस नहीं आना है सर इस सबसे। मेन बात होती है कि आपकी मिशन क्या है जीवन में। तो पैसा कमाना हम लोग का मिशन नहीं था, यही था कि गांव-गांव के उन बच्चों तक पहुंच पाए। अभी देखो ना आप बच्चे जो सेलेक्ट हो रहे हैं, थोड़े मैंने आपको मैं बता ही रहा था, वो कश्मीर से बच्ची जो सेलेक्ट हुई जहरा, उज़मा जहरा, वो कश्मीर के गांव से सेलेक्ट हो गई, कश्मीर के गांव से, और उसके अगल बगल जितने भी लोग थे वो जा रहे थे बड़ी बड़ी कोचिंग, साठ साठ हजार, एक एक लाख, डेढ़ डेढ़ लाख फीस देके।
हम्म।
वो बच्ची तो यूट्यूब से फ्री में पढ़ के सेलेक्ट हुई, उसने तो बैच भी नहीं खरीदा कोई, वो तो यूट्यूब से फ्री में पढ़ के सेलेक्ट हो गई और उसे गवर्नमेंट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में वो डॉक्टर बनेगी।
हम्म।
अब सोचो वो कितनी क्रांति लाएगी। तो हम तो बस छोटे छोटे बीज बो रहे हैं इस तरह के बच्चे। एक लड़का और है कश्मीर से ही अपना, वो भी सेलेक्ट हुआ है, वो भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में ही पहुंचा है कश्मीर से इसी साल।
अच्छा।
और वो वो तो कैसे पढ़ रहा था, वो तो आ, कश्मीर में इंटरनेट की प्रॉब्लम है, तो वो दिल्ली आता था, सारे लेक्चर डाउनलोड करता था और उसको ले जाके फिर वहां जाके पढ़ता था कश्मीर में, इस तरह से पढ़ रहा था। अभी एक बच्चा गांव से है, नटवर करके, राजस्थान साइड से है, ये भी पहुंच गया गवर्नमेंट मेडिकल, इंडिया के टॉप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में डॉक्टर बनने चाह रहा है, अपने गांव का पहला डॉक्टर, किसान का बेटा।
हम्म। हम्म।
अभी एक लड़की रूबी करके, वो भी एक दिल्ली में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में है, तो वो भी काफी चैलेंजिंग बैकग्राउंड से है, पापा ऑटो ड्राइवर है, मम्मी भी हैं, भाई थोड़ा सा उनका प्रॉब्लम है, मतलब फिजिकल प्रॉब्लम है, तो वो सेलेक्ट हो गई। अब ये सब तो हमको लग रहा है हमारे सब वॉरियर बन गए, हमारे सैनिक बन गए सब तो। अब ये बीज वो है रेवोल्यूशन का, ये तो आगे बढ़ने जा रहा है इन बच्चों के द्वारा।
तो Alakh का कहना है कि रास्ते बदल लीजिए, मंजिल एक ही है। मंजिल जानेंगे अब यहाँ से आगे के सफर की Alakh की क्या है, क्योंकि अब 101वां यूनिकॉर्न, भले यूनिकॉर्न हो जाना फिजिक्स वाला का Alakh के लिए बहुत बड़ी बात नहीं है, लेकिन अपॉर्चुनिटीज अपार हैं अब फिजिक्स वाला के लिए, मैदान बहुत बड़ा है। तो किस तरह से ग्लोबल मार्केट को लेके तमाम वो जो अपॉर्चुनिटीज हैं उस पर आगे कैसे काम करेंगे, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।
महात्मा के मंत्र। स्वच्छता में ईश्वर का वास होता है।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का स्वागत है खास मुलाकात में। आज हम बात कर रहे हैं Alakh Pandey जी से। Alakh सर युवाओं के लिए, Alakh हमने अभी तक के इस सफर के बारे में आपसे बात की जिसमें आर्थिक परिस्थितियां बहुत आपके लिए कठिन रही हैं, जिनको देखते हुए आप आज की तारीख में देश में उन बच्चों तक पहुंचना चाहते हैं जिनकी अगर आर्थिक हालत मजबूत नहीं है लेकिन पढ़ाई से वंचित ना रहें, और खासकर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में वो अपना अपना एक तरह से हुनर, अपनी काबिलियत दिखा सके।
हम्म हम्म हम्म
आगे के सफर में आज आपको क्या लगता है, फिजिक्स वाला के एक प्लेटफॉर्म से आज आप तकरीबन छह से सात आपके और प्लेटफॉर्म्स हैं जिसमें आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपने अपनी एक तरह से अपनी सीमाओं को और बढ़ाया है, आगे के फ्यूचर प्लान्स?
हम्म है जैसे फिजिक्स वाला से था पहले सिर्फ इलेवन ट्वेल्थ और जेई नीट के लिए, फिर हम लोग समझ में आया कि नाइन टेंथ के बच्चों को वो चीज़ नहीं मिल रही है, तो हम लोग नाइन टेंथ के बच्चों के पास गए और प्लान हमने नहीं बनाया, प्लान बच्चों ने बनवाए। वो हमको बताते थे कि सर आप तो जेई नीट का ही कर रहे हो, नाइन टेंथ का क्या होगा। फिर हम लोगों ने नाइन टेंथ का एक प्लेटफॉर्म बनाया, फिजिक्स वाला फाउंडेशन करके नाइन टेंथ, और वहाँ पे फ्री में पढ़ाया यूट्यूब पे एक साल। फिर उसके हम लोग कोर्सेज लेके आए पेड, और आज अपने आप में वो भी अपने आप में एक प्रॉफिटेबल हम लोग के लिए बन गया। मैं मान रहा हूँ आप कुछ जगह कह रहे हैं मेरे को यूनिकॉर्न में फर्क नहीं पड़ता, पर मुझे इस चीज से हमेशा फर्क पड़ता है कि फिजिक्स वाला प्रॉफिटेबल बिजनेस रहे, जहां तक वो बिजनेस है। वैसे बच्चे हमारे बिजनेस वर्ड नहीं पसंद करते हैं, बिजनेस नहीं है इमोशन है, पर एक कंपनी चलाने के लिए मुझे लगता है कि प्रॉफिटेबल रहना बहुत जरूरी है। तो आज अपने आप में फाउंडेशन अपने आप में एक प्रॉफिटेबल बन गया नाइन टेंथ। इस तरह से फिर हम लोगों ने डिफेंस निकाला, डिफेंस वाला, वहां पे एनडीए के कोर्स लाए, पहले साल वो भी फ्री चलाया, फिर वहां पे भी पेड कोर्स लाए, अब अपने आप में वो भी एक प्रॉफिटेबल जोनर बन गया है। अब इस तरह से इस साल हम लोग सोच रहे हैं कि हम लोग सिक्स सेवन्थ एट्थ में भी जाएं, नाइन टेंथ तक की हैं, तो इस तरफ जाना हम लोग को बहुत जरूरी है। सिक्स सेवन्थ एट्थ में वहां बहुत महंगे कोर्स बेच रहे हैं बड़े बड़े जायंट, और एनिमेशन एनिमेशन के कोर्स का बड़ा हाइप बना रखा है कि बड़े महंगे होते हैं, फिजिक्स वाला बना रहा है उसको सस्ते में करके दिखाएगा उस चीज को। दूसरा एक बड़ा चैलेंज ये है कि चार हजार के ये फ्यूचर प्लान में से एक है।
तो ये फ्यूचर प्लान्स में एक ये प्लान है। ओके।
दूसरा बहुत बड़ा फ्यूचर प्लान जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि पेरेंट्स ये कहते हैं चार हजार में आपने कर दिया बहुत अच्छी बात है, मेरे पास पैसे हैं, मुझे चाहिए मेरे बच्चे को पर्सनलाइज कोचिंग मिले, टीचर उसको हमेशा कनेक्टेड रहे। मैंने कहा सर चार हजार में नहीं हो सकता वो, तो उन्होंने कहा ले लो आप पचास हजार रुपए और कर दो हमारे बच्चे के लिए, हमारे बच्चे को तो चाहिए। हमने कहा यार हम आपके बच्चे के लिए नहीं करना, हमें पूरे इंडिया के बच्चों के लिए करना है। तो हम कभी भी बच्चों को डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते कि कुछ के लिए कुछ आएगा कुछ के लिए कुछ नहीं आएगा, ये कर ही नहीं सकता। पीडब्ल्यू जो भी करेगा डेमोक्रेटिक करेगा। तो हम पिछले एक साल से लगे थे कि पर्सनलाइज्ड प्रोग्राम बनाए जिसमें बच्चा ऑन डिमांड टीचर से कनेक्ट हो पाए। ये काम कॉम्पिटिटर्स हमारे करके बैठे हैं और सब जब करके बैठे थे तो बहुत इस चीज पर हम लोग को बोलते थे कि आप क्या वन टू वन लर्निंग नहीं है, ब्रॉडकास्ट करते हो आप, तो हम तो करते हैं। हमने कहा आप पचास हजार में करते हो ना, पचास हजार में मैं भी कर दूं, कौन सी बड़ी बात है। अब पीडब्ल्यू वही चीज, फिजिक्स वाला वही चीज करने वाला है बहुत ही कम प्राइस के अंदर। तो ये भी एक दूसरा बड़ा प्रोग्राम है, उसका नाम सारथी है।
हम्म, हम्म।
तो हम लोगों ने उसका सारथी नाम दिया है कि जैसे श्री कृष्ण अर्जुना के सारथी बने, जैसे पीडब्ल्यू सारथी बनेगा बच्चों का और सारे उनके डाउट सॉल्व करेगा और उनसे लगातार पूरे दिन कनेक्ट रहेगा।
अच्छा।
टीचर जब चाहो कनेक्ट हो जाओ, बहुत ही सस्ती फीस के अंदर। तो एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व ऑनलाइन के अंदर, यही तो बोलते हैं पेरेंट्स की टीचर से बात नहीं हो पाती, ये नहीं हो पाता। तीसरा जो हम लोग का बड़ा प्लान है वो ये है कि हम लोग थोड़े से हाइब्रिड सेंटर को भी और बढ़ाएंगे। हाइब्रिड को बच्चे बहुत पसंद कर रहे हैं, बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं। हाइब्रिड का फायदा ये है कि हर जगह का बच्चा टॉप टीचर से पढ़ पा रहा है हाइब्रिड मॉडल के अंदर, तो ऑनलाइन का फायदा हम लोग उठा के वहां भी पहुंच पा रहे हैं। चौथा ये हुआ कुछ पीजी एग्जाम्स की तरफ जाना चाहते हैं। जैसे हमारा आप ये देख लो कि भारत के हर इंजीनियरिंग कॉलेज में आप देख लो तो हर दसवां इंजीनियर जो बन रहा है भारत का वो पीडब्ल्यू का स्टूडेंट है, हर छठवां डॉक्टर जो बन रहा है वो पीडब्ल्यू का स्टूडेंट है। तो अब उनको आगे के कोर्स करने हैं पीजी कोर्स, तो वहां भी उनको मदद चाहिए, तो वहां के लिए भी हम लोग पीजी कोर्सेज के अंदर भी उतरना चाहते हैं। तो ये सारी चीजें, पर जो भी करेंगे भारत के अंदर करेंगे। ग्लोबल ओवल का हम लोग का कोई प्लान नहीं कि कुछ बाहर के लिए बनाएंगे। अभी अभी सोनू का वो इंटरव्यू आया था, ठीक है, वो जैसा भी लड़का हो जो भी हो, पर वो एक जो चीज दिख रही थी, वो फीलिंग दिख रही थी ना कि अभी भी आप पहुंच नहीं पा रहे हो वहां तक, एजुकेशन वहां तक पहुंच ही नहीं रही है। तो हमें लगता है कि जब वो सॉल्व हो जाए, जब भारत में एक भी बच्चा ये ना बोले कि पैसे के चक्कर में मैं पढ़ नहीं पाया, जो मैं बोल देता हूं आज भी कहीं ना कहीं इंटरव्यू में बोल रहा हूं ना कि पैसा नहीं था इसलिए आईआईटी कोचिंग नहीं की, ये जब कोई ना बोल पाए तब हमें लगेगा कि हम लोग सही ट्रैक पे आए हैं।
Alakh, क्या ये मलाल है कि आईआईटी कोचिंग नहीं कर पाए, बहुत अच्छी कोचिंग, और वो मलाल वक्त के साथ आज जब इतने बच्चों को पढ़ा पा रहे हैं आप, तो अब वो मलाल थोड़ा सा कम हो गया हो?
है मलाल है, डेफिनेटली उसका मलाल है, लगता है कि नहीं कर पाए और कर पाते तो चले जाते, ऐसा भी लगता है।
खैर वही है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। अच्छा हुआ नहीं गए, अच्छा हुआ एचबीटीआई गए, अच्छा हुआ एचबीटीआई छूट गया, जबकि लोगों को उस टाइम लगा था कॉलेज छोड़ था कितनी बुरी। अच्छा हुआ ऑफलाइन कोचिंग छोड़ दी जहाँ से पैसे, तो कुछ रिस्की डिसीजंस लिए, हमें लगता है अच्छे बन गए, सही। वही है ना कि आप डिसीजन लाइफ में पहले लेते हो, उसको सही बाद में प्रूव करते हो। तो पहले हमने कॉलेज छोड़ दिया, पर अच्छा डिसीजन क्या है, कोई इंसान कॉलेज छोड़े घर जाके सो रहा है, ये नहीं।
हम्म।
हम गए तीसरे दिन कोचिंग स्टार्ट की, तीन कोचिंग स्टार्ट की, हमको दिखा अभी भी टाइम बचा है, हमने एक और कोचिंग पकड़ ली।
हम्म।
तीन साल कोचिंग पढ़ाया, हमें अच्छे पैसे आ रहे, पर हमें लगा यहाँ से वो बच्चों तक नहीं पहुंच सकते, तो हम ऑनलाइन है। तो लगातार खुद को चेंज भी तो करते रहे साथ में।
Alakh, आप उदाहरण उन बच्चों के लिए भी हैं जो आईआईटी की तैयारी पूरी करते हैं, बड़े इंस्टीट्यूट से भी करते हैं, लेकिन असफल अगर रह जाते हैं तो उनके लिए भी बहुत बड़े आप उदाहरण हैं कि उम्मीद नहीं छोड़े।
बिल्कुल,
अंत में सिर्फ आपसे चाहूंगी तमाम जेईई नीट एस्पिरेंट्स, क्योंकि जब आप इतनी तैयारी करते हैं और नहीं हो पाते तो बहुत हताश हो जाते हैं, लेकिन जीवन में वो हताशा छोटी है, अवसर बहुत बड़े आ गए हैं, उनके लिए एक अंत में एक संदेश।
बहुत ज्यादा। मैं ये बोलूंगा कि आईआईटी की तैयारी करते वक्त, नीट की तैयारी करते वक्त, जो भी आज तेरे सपने में है कल वो हकीकत में होगा, जो भी आज तेरे सपने में है कल वो हकीकत में होगा, और जो भी आज तेरी औकात में नहीं है कल वो तेरी जेब में होगा।
न सिर्फ आपसे बात करके आपके सफर को लोगों तक पहुंचा के, खासकर उन युवाओं तक पहुंचा के जिन्हें शायद छोटी-छोटी असफलताएं कई बार मायूस कर देती हैं और जीवन में लगता है कि कुछ अब बचा नहीं है, उनके लिए आप बहुत बड़े उदाहरण हैं, बहुत इंस्पिरेशन हैं। बहुत बहुत धन्यवाद डीडी न्यूज से बात करने के लिए।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत थैंक यू यहाँ बुलाने के लिए, थैंक यू सो मच.
कल बहुत शुभकामनाएं आगे के लिए।
मैं सागर को स्वतंत्रता की तरह महसूस करती हूँ। सागर मेरी माँ और मैं उसकी बेटी हूँ।